एक deserted island पर husband, wife और stranger एतिनों फ़स जाते हैं यहाँ पर कोई भी नहीं तो कोई rules भी नहीं आज के हमारी movie में कुछ supernatural elements भी है इसका नाम में Survival Island जो 2005 में रिलीज हुई थी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को like और comment जरूर कर दीजे इससे चानल को support मिलता है अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि हमारी main character इस गनामे जेनिफर यह swim करते करते हैं deserted island तक पहुच चुकी है अब हुआ क्या था यह हमें पता चलेगा जेनिफर अपना husband जिसका नामे जै और अपने कुछ friends इनके साथ holiday मनाने के लिए आई हुई थी इन्हें fishing करने थी तो एक boat उन्होंने hire कर ली यह जो वहाँ है तो हमारे और एक main character जिसका नामे manual इसे मिलते है manual इसी boat पर काम करता है जेनिफर की friend ने manual को देखा और हो कहती है कि कितना handsome है उसके friend भी married है तो जेनिफर उसे कुछ भी करने के लिए मना करती है यह सब डेक पर ही थे तभी manual की girlfriend उसे मिलने के लिए आई इनमें जगडा start हो गया था वो उसे मार रही थी चिला रही थी तो manual भी उसे slap करता है यह चीज जेक को अच्छी नहीं लगी यह उस लटकी को बजाने के लिए जाने वाला था पर जेनिफर उसे रोक लेती है कहती है कि उनकी बीच में है हमें इसमें नहीं गुसना चाहिए जैक को अब manual पसंद नहीं रात में जब इस सब एक साथ थे तो ड्रिंक कर रहे थे जैक manual को देखता है तो उसे भी कहता है तुम भी हमारे साथ ड्रिंक करो तुमारा गुस्सा शान्द हो जाएगा चान बुच का जैक उसे चिटाने के कोशिश कर रहा था तो manual इसे इग्नोर कर देता है इसी के parallel में manual की girlfriend कों फेस से देखते है इस बार उसने बहुत याजीब से कबड़ बेहने है उसके पूरे हतोबर bracelets है जैसे हो कोई ritual कर रही हो ग्राउन पर भी बहुत सारे science बनाए हुए थे उसने फिर freeze में से कुछ dolls निकाली उसके पास manual का photo था तो उसे पकड़ कर dance करने लगके वो imagine करती है जैसे उसी के साथ dance कर रही हो वो एक doll लेकर ground पर बने होए star की बीचों भी चरग देती है नेक्सिन में जब Jennifer और Jack अपने room में आये तो manual को उनका आवाज आ रहा था इनके room side में ही थे ये दोनों intimate होने लगते है manual सब कुछ सुन रहा है intimate होते होते ही Jack को Jennifer में manual की girlfriend दिखती है इसी के parallel में manual की girlfriend ने doll को मारा और चोट manual को आई इसका मतलब है उसने ritual करकर manual की soul उस doll में डालती है अब वो उसे जैसा चाहे वैसा नचा सकती है next day swimming पर Jack ने manual से कुछ beer स्वंगवाई थी बहुत time हो गया पर फिर भी manual उसे ignore कर देता है जब board का captain Jack के पास आया तो Jack ने इस बारे में complaint की Jack कहता है कि manual को मुझसे कुछ problem है captain इस बात से गुसा हो गया था तो manual पर भी बहुत चीड जाता है manual कहता है उसे ही मुझसे कुछ problem है मैंने तो कुछ भी नहीं किया captain उसे कहता है वो जो भी कहेगा वो तुमें करना पड़ेगा manual को और भी गुसा आ गया वो इस job छोट देता है गुसे गुसे में जाते हुए अपना आपरन उसने बर्नर पर डाल दिया था इसी वज़े से आग लग गई इस पर किसी का भी ध्यान नहीं था fishing करते करते हिन्होंने नोटिस किया कि बोट पर आग लग चुकी है जल्दी से सब लोग लाइव बोट में बैट जाते है रात में बारिश हुई तुफान आया था इस वज़े से लाइव बोट बरबात होके हरो कोई पानी में गिर गया था मूवी के फर्स में हमने देखा जैनिफर देर्दी देर्दे किनारे तक आई थी यह इसी के बात का सीन था अब वो किनारे पर रेश्ट कर रही थी उसके साथ कोई भी नहीं था उससे कोई दिखा तो उसके पास वो भागती भागती गई उसे डायर के लिए कैप्टन की डेट बॉड़ी ही मिली वो रोने लगके तो भी मैनिवल उसके पास आ जाता है उसे भी बहुत बुरा लगा इस आलेंड पर इनके आलावा अब कोई भी नहीं है रात में भी ये दोनों एक साथ ही सोय थे यानि कि किसी को भी धंड ना लगे सुबा होने पर मैनिवल कुछ खाने की चीज़े ढूनता है जेनिवर आकर उसे थैंक्यू कहती है कल रात उसे वाम रखने के लिए उसने उसे पूछा कि हमें कोई लेने के लिए आने वाला है मैनिवल कहता है कि हमारा कोई भी कॉन्टैक नहीं है हम गायव है ये भी किसी को पता नहीं जलने वाला एक बड़ी प्रॉब्लम में फ़र्श चुकी है कल रात बहुत थन्ड थी तो जेनिवर उसे पूछती है क्या हम फायर बना सकते है मैनिवल को पता है कि कितना भी ट्राय करे पर फिर भी स्टीक्स वगरा लेकर वो फायर नहीं बना सकते मैनिवल ने कहा कि हम एक घर बना लेंगे ये दोनों फिर काम पर लग गए उनने कुछ वूर्स, कुछ लिउस ये सब बान कर एक घर बना लिया ये कभी कोकोनट वाटर बिते थे तो कभी बारिश का पानी स्टोर करकर रखते थे जैनिवर को सोर लग रहा था तो मैनिवल गहता है तुम्हे स्विम करना चाहिए ये दोनों फिर एक साथ स्विम कर रहे थे जैनिवल गहती है तुमने अपनी गैर्फ्रेंट को क्यों मारा था ऐसा क्या हुआ है मैन्योल ने कहा कि वो मुझे मार रही थी सब के सामने उसने मुझे बेज़त किया इसलिए मैने उसे मारा वो प्रेगनेंट है और मुझे शादी करना चाती है जेनिवर बुश्टी कि इसमें गलत क्या है मैनियल कहता है कि मुझे पता नहीं कि वो पेटा मेरा ही है या किसी और का जैनिवर उसे जज़ कर रही थी तो मैनियल कहता है तुम मेरे बारे में सब को जान रही हो अपने बारे में कुछ भी नहीं पताती है तुम भी तुमारे हस्बन की तरह ही हो तुम्हारे पास पैसे है तो लगता है सब कुछ तुम बाई कर सकते हो तुम सिर्फ एक स्टूपीड लड़की हो जैनिवर को इस पर गुस्सा आ गया वहाँ से चली जाती है वो निूड थी तो मैनूल को उसने मूडने के लिए कहा पर वो मूडता नहीं वो दिन पर उससे कुछ भी बात नहीं करती रात में मैनूल कहता है जब ही मेरे फादर और मदर का जगड़ा होता था तो मेरे फादर शान्त हो जाते थे वो मुझे कहा करते थे हमें सिर्फ दिखाना है वो सिर्प प्रिटेंड करते थे कि उन्हें बहुत बुरा लग रहा है वो जैनिफर को सौरी कहता है अगले सूबा जैनिफर भी बोलती है मुझे कुछ भी फाइड नहीं करना अब यह दोनों यहां से फ्रेंड बन चुके है इन्हें किनारे बर कोई भी फिश नहीं मिल रहा रीफ पर अगर मैन्योल जाए तो वहाबर उसे बहुत जारे फिश मिल सकते है पर बहुत ही रिस्की है और फिर भी रिस्क लेने के लिए रिटी था उसके पास एक गॉगल और स्पेर है इससे वो फिश को मार कर लेकर आता है उसने एक जगा पर देखा तो वहाबर जैक जगमी होकर पड़ा हुआ था वो अपने साथ उसे लेकर आता है जैनिफर जैक को देकर बहुत खुश थे उसे लगा था कि उसकी डेथ हो चुकी है वो उसे पानी बिला दिये जरा कनफर्ड कर दिये उसके पास जैक सो गया था जैक जब नीन से जगा तो जैनिफर और मैनियोल को उसने एक साथ हैंग आउट करता हो देखा उसे इन पर शक आता है जैक के पास लाइटर भी था तो उसने आग लगा ली इनका फायर का बहुत बड़ा प्रॉलम अब सौल हो चुका है जैक जैनिफर और मैनियोल से कहता है तुम दोनों बहुत ही बीजी थे ये शेड वेकरा तुमने बहुत अच्छी सी बना ली है इसके बाद मैनियोल यहाँ से चला गया तो जैक जैनिफर से कहता है क्या तुम दोनों की बीच में कुछ हुआ बहुत दिनों तो तुम दोनों अकेले ही थे है जैनिफर कहती ही कुछ भी बात मत करो इसा कुछ भी नहीं हुआ है जैक इस बात को जाना ही नहीं दे रहा था तो जैनिफर गुस्से में स्विम के लिए चले गई वो वापस आने पर उससे हो सौरी कहता है वो गहता है कि में जरब बिमार हो इसलिए यह सब चीज़े बोल रहा था नेक सिर में हम देखते हैं कि जैक बहुत ही फ्रेस्टेटेड था उसे पानी बीने के लिए ओकोनर वाटर भी मिल नहीं रहा था उसे लगता है बोट का एक्सिडन्ट हुआ इसके पीछे मैनियोल ही था मैनियोल अफिश पकडने के लिए जाने वाला था तो जैक जैनिफर से कहता है उसके पास गॉगल कैसे है जब बोट डूब रही थी तब उस वक्त उसने गॉगल कैसे लिया जैनिफर कहती है तुम ऐसे ही शक ले रहे हो ऐसा कुछ भी नहीं है जैक को अभी भी लगता है जेनिफर और मैनुल का अफेर है मैनुल अफिश लेने के लिए जा रहा है तो जैक कहता है तुम भी उसके साथ जाओ उसे ज़रा शान्ती जाईए मैनुल अंडर वाटर जाकर एक फिश पकड़ कर लाया वो जैनिफर से कहता है तुम भी अंदर जाकर देखो अंदर उसने देखा तो बहुत सारे शाक्स थे मैनुल इस पर बहुत असा ये जब किनारे तक आये तो मैनुल का सब सामार उठा कर जैक ने अपने लिए ले लिया था मैनुल को इस पर गुसा आ गया और वो कुछ भी बोलता नहीं जैक ने मैनुल का शेल्टर भी अलग कर दिया है जैक जैनिफर से फिर से पुछता है तुमारे बीच में हुआ क्या है जैनिफर कहती है तुम सब कुछ इमेजिन कर रहे हो हमारे बीच में कुछ भी नहीं है जब बाद में Jennifer और Manuel hangout कर रहे थे तो Manuel उससे पूछता है किसका problem क्या है Jennifer कहती है योसे लगता है कि हम दोनों का अफेर चल रहा है Manuel कहता है तो हमें अफेर कर लेना चाहिए इसी blame लेने में क्या benefit है Jennifer इस बात को seriously नहीं लेती थोड़ी देरे बाद Jack भी इनकी पास आया Jennifer ने Jack से कहा Manuel एक इंजिनियर है Jack Manuel का मज़ा लेता है कहता है अगर तुम इंजिनियर हो तो बोट पर क्यों काम कर रहे थे Manuel इस पर बहुत गुस्टा हो कहा है वो कहता है तो मुसे ऐसे बात नहीं कर सकते यहाँ पर मेरी वज़े से तुम जिन्दा हो Jack कहता है मुझे तुम्हारी कोई भी जरूद नहीं है तो अपना देखो और मैं अपना अपना देख लूँगा Manually इने फीश वेकरा लाकर देता था अब इनके खाने भी ने की प्रॉलम हो जाते जैक कुछ ना कुछ तो ढूदने की कोशिश करता है पर सही से कोई भी ढूदनी पाता Manually की तरह अंडर वाटर जाकर वहाँ से वो फीश नहीं ला सकते क्योंकि उनके पास कौकल नहीं है Manually अच्छे से फीश पकड़ता है वो अच्छे से खाना खाय रहा था जैनिफर को बहुत जादा भूग लगी थी वो भी उसके पास आई Manually कहता है अगर तुम चाहो तो यह खा सकती हो जैनिफर कहती है कि जैक को बहुत बुरा लगीगा Manually कहता है उसे पता भी नहीं चलेगा उसे प्रॉमिस करता है कि उसे नहीं बताएगा यह उसके पास बेटती है तो Manually मजग में कहता है खाने के बदले मुझे किस देना जैनिफर फिर से इस बात को इग्नोर कर देती है इन्होंने बाते की और जाते वक गाल पर किस करकर वो चली गई Manually कहता है नेक्स टेम में बड़ा सा फिश लाऊंगा यहने मुझे सही से किस मिल पाए जैनिफर इस पर हस देती है थोड़ी देर बाद जैक फिर से वापस आया उसने बहुत ही छोटे छोटी फिश लाए होए थे इसे ओ खा भी नहीं सकते जैक ने फायर के पास एक स्टिक दीखी चाहा पर फिश था वो जैनिफर को कंफरंट करता है तो उसे पता चल जाता है कि Manually का खाना इसने खाया है उस पर बहुत गुस्सा हो गया तो जैनिफर कहती है मैंने उससे चुरा लिया था मैनुल पीछे से आवाज लगाता है अगर वो मुसे मांग भी लेती तो मैं हसी कुछ उसे दे देता जैक को बुरा लगा तो सही से खाना ढूणना वो फिगर आउट कर लेता है एक दिन यही फिशिंग वो कर रहे थे तब ही मैनुल उसे अपने टेंड के पास दिखा मैनुल के पास फायर नहीं है तो जैक की फायर वो स्टील कर रहा था इस कोशिश में जैक की फायर भी बुझ गई थी जैक इस पर बहुत जादा गुस्सा हो गया यह दोनों फिर जगड ने लग जाते है जैक कहता है तुमने जान बुझ कर शिप को आग लगाई थी मैनुल कहता है कि कुछ भी मत बोलो मैं तुमारे साथ यहाँ पर फसना नहीं चाता था जैक कहता है तुम जैनिफर को पाना चाते थे इनका जगड़ा खतम हुआ नेक्स डे जैक मैनुल का गॉगल चुरा लेता है वो फिशिंग करने के लिए गया मैनुल जब उठा तो जैनिफर को ही देख रहा था जैनिफर कहती है इस तरीके से मत देखो मैं तुमारे फ्रेंड नहीं बन सकती है मैनुल कहता है मुझे तुमारे फ्रेंड से कुछ जादा बनना है जैनिफर उसका कुछ भी नहीं सुनती वो जा रही थी, तब मैनुवल ने रियलाइस किया कि उसका गॉगल जैक लेकर गया है वो बहुत गुसा हो गया अब जाकर जैक को मारने वाला था पर जेनिफर उसे रोक रही थी गुसे गुसे में उसने जेनिफर कोई बकड लिया यह दोनों करीब आ गए थे तो यही पर इंटिमेट हो गए जेनिफर कहती है, इस बारे में उससे कुछ भी पता नहीं चलना चाहिए मैनुवल कहता है, अगर तुम चाहो तुम मेरे साथ रह सकते हो, जेनिफर जैक के साथ रहना चाहती है, उसने मैनुवल से प्रॉमिस लिया, कि वो कुछ भी नहीं बोलेगा मैनुवल कहता है, इस तरीकी की बात यह पता चल जाती है जेनिफर पूछती है, तुमने फिर यह किया क्यों? वो कहता है, वे तुमसे स्माइल कर रहा था, जेक जेनिफर से पूछता है, अगर वो घुसा था तो फिर क्या हुआ? जेनिफर कुछ भी नहीं बोली, तो उससे पता चल गया कि वो दोनों इंटिमेट हुए थे उससे पूछ लेता है, पर फिर भी जेनिफर कुछ भी नहीं बोलती, वो बहुत जादा डिस्टर्ब हो गया, उसने कहा हम दोनों की बीच में आप कुछ भी नहीं है जेनिफर के बाल पकड़ कर, उसे घसीट तो ये लेकर जाकर मैनूल के पास वो छोड़ देता है, मैनूल ने उसे से बोड़ी बना ली है, एक दिन जेनिफर को जैक दिखा ही नहीं, तो वरी कर रही थी, मैनूल कहता है तो अब भी उसके बारे में क्यों वरी कर रही हो उसके बात छोड़ दो, हम ज़रा एंजॉय करते हैं, हम डान्स कर सकते हैं जब दोनों डान्स कर रहे थे, तो जैक इन्हें दूर से देख रहा था एक दिन जैक को पानी में डूबी हुई पोट मिली वो उसे खीच कर किनारे तक लेकर आया जेनिफर और मैनूल ने देखा वो भी उसके पास गए वो कहते हैं, हम तुम्हें help कर सकते हैं इस board को build करने के लिए जैक कहते है, मुझे कोई भी help की जरुवत नहीं है जेनिफर इस पर गुस्टा आओ गई वो कहते है, वैसे भी तुमने कोई भी जिसका भी share नहीं की थी जैक थोड़े टाइम में इस board को सही से बना लेता है, जिस्तों सेल कर सके, मैनोल को लगता है कि अगर जैक वेसे ही गया तो उसकी date हो जाएगी, वो सही से सेल नहीं कर पाएगा, यही बात warn करने के लिए जैनिफर जैक के पास गई, वो गहती है, क्या तुम्हें पता भी है कि किस डारेक्शन में जाना है जैक समार्ट था, तुसे सब कुछ पता था, तुसे सेलिंग भी आती थे, उसे कहता है कल सुबा में निकलूंगा, एक दीन में किनारे तक पहुँच भी जाऊंगा जैनिफर इससे सोचने लग जाती है जैक कहता है, अगर मेरे साथ आना है, तो फिर से मेरी बन जाओ यह सुनकर जैनिफर वहाँ से चली गई, रात में जैनिफर और मैनिफर इसी चीज के बारे में बात कर रहे थे मैनिफर कहता है कि जादा टेंशन मतलो, चलो हम स्विम के लिए चलते है, यह स्विम करते हुए पानी में ही इंटिमेट हो रहे थे यह सब देखकर जैक बहुत ही जैलस हो गया, पानी में जैनिफर मैनिफर से कहती है, हमें उसकी बोट चुरा लेनी चाहिए, मैनिफर कहता है, अगर उसने रेजिस्ट किया, तो क्या करेंगे, जैनिफर कहती है, हम उसे मार डालेंगे, अगली सुपा जैक बोट को रेडी करकर फिशिंग करने के लिए चला गया था, मैनिफर को इसमें अपोइचुनिटी नजर आई, जैनिफर को कहता है, उसके वापस आने से जैनिफर किनारे तक पहुची, जैक से गयती है, तुमने मुझे मारने की कुशिश की, जैक पुचता है कि मैनिफर का है, मैनिफर भी दूर किनारे तक बहुच चुका था, जैक एक स्पेर लेकर उसके पीछे भागता है, यह स्पेर उसने उसके बैग में डाल दिया, जैनिफर जैक को रोक रही थी, मैन्योल जल्दी से स्विम करते हुए, वहां से दूर चला चाता है रात में हम देख सकते हैं जैक ने जैनिफर को पान कर रखा था मैन्योल की मिलने के बाद वो इन दोनों को मार डालेगा जेनिफर के पास हो आया कहता है तुम इस तरह से बंदी हुई हो मैं तुम्हारे साथ कुछ भी कर सकता हूँ लही बाते करते करते मैनुल पीछे से उस पर हमला कर देता है इन दोनों की बहुत टफ फाइट हुई दोनों हर्ट हो चुके थे तो जल्दी से वहाँ से भाग जाते है मैनुल को चोट लगी थी तो जेनिफर है चोट पूछ रही थे वो उससे कहती कि हमें कई छुप जाना चाहिए मैनुल कहता है अब मैं उससे फाइट करूँगा जुपना नहीं जाता जैक सब स्पेर विगरा रेडी करकर मैनुल कोई हंड कर रहा था वो जंगल में सब जगा पर ढूणता है तो उपर से ब्लड गिरा मैनुल और जेनिफर ये दोनों पेड पर चड़े हुए थे वैसे तो मैनुल का ब्लड गिरता नहीं जैसे कि मैं पता है उसकी गल्ड फ्रेंड ने उसकी सोल एक डॉल में डाल दी है वही जान पुच कर मैनुल का ब्लड जैक पर गिराती है जैसे जैक को पता चल जाए कि मैनुल कहा है मैनुल की गल्ड फ्रेंड ultimately उससे बदला ही लेना जाती थी मैनियूल और जैनिफर ये दुनों जैक पर उपर से गुद गए जैक ने मैनियूल को बहुत इंजोर कर दिया जैनिफर जैक से लड़ रही थी जैनिफर के हाथ में चाकुआ गया जिस्वों जैक को मारने वाली थी जैक उसे रेजिस्ट करता है तभी मैनियूल को फिर से होश आ गया था वो एक बड़ा सा पत्थर लेता है जैक को मार ही डालता तभी मैनियूल की गल्फरेंड ने उसका पेर फिसला दिया नीचे एक सपेर था जो मैनियूल के पेट में गुस गया इससे उसकी डेथ हो गए उसने ये सब करवाया है अब मूवी में एक साल बीच चुका है आज तक जैनिफर और जैक ये दोनों इसी आइलन्ड पर फसे होए थे इनकी बीच में सब जीजे नॉर्मल हो गई थी एक दिन इस आइलन्ड पर कुछ लोग आए उन्होंने जैनिफर को फाइंड किया वो बहुत खुश थी या वो घर जा सकती है वो उनकी बोट पर आकर पेट बर खाना खाती है नॉर्मल खाना खाय होए उसे देड़ साल हो चुका है जाते वक्त वो जैक का लाइटर लेकर जाती है जैक फिशिंग कर रहा था तो उसे इसके बारे में पता ही नहीं जैनिफर उन लोगों के साथ आगे चली गई थी जैक ने देखा और उन्हें वो आवाज लगाने की कोशिश करता है पर कोई भी उसे सुन नहीं पाया जैनिफर भी उसे as a punishment वही छोड़ कर चली जाती है अगर इस movie में हम देखे तो जिस island पर कोई भी rules नहीं है उन्हें कोई भी देखने वाला नहीं है तो कुछ भी करें तो किसे को कोई भी फरक नहीं पड़ेगा इसी वज़े से सब के अंदर का evil बाहर आ गया मैनुल तो पहले से characterless था वो जेनिफर के साथ मिला और जैक को यही इसी island पर छोड़ कर जाने वाला था जैक पहले से इन पर शक करता था जब उसे affair के बारे में पता चला तो उसे इने छोड़ देना चाहिए था उसने revenge लेने का सोचा इसी वज़े से चीज़े complicated हो गई इस movie में कोई भी character सही नहीं था सब सिर्फ उनकी basic instinct पर ही act कर रहे थे जो सबसे गलरत है इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इससे like कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेले इंडिशन आइकोन दोने मत भूलेगा हम वेर से मिलेंगे और एक ने movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये